आज हम लावय घॉंटो बनाएंगे लावय घॉंटो एक बिंगौली धिश है इसके लिए हमें चाहिए आधा किलो लॉकी जो ऐसे पतले पतले कटी हुए है इसके छिलके भी मैंने निकालके पतले पतले काट लिए है स्वाद अनुसा नमक एक चमच जीरा, एक चमच हल्दी पचास गाम उरत दाल की बरी दो से तीन हरी मर्च कुछ धनिया पत्ते दो तेज पत्ता दो से तीन चमच तेल के आउशकता होगी सबसे पहले हम इस बरी को फ्राइक करके रख देंगे इसके लिए पहले तेल को डाल गरम कर देते है तेल गरम हो गया अब इसमें हम बरी को फ्राइक करेंगे पुरा लाल-लाल करके फ्राइक करेंगे अब बड़ी इस तर पर फ्राइक हो गया अब उसमें उताल देंगे अब हम लाव बनाना स्टार्ट करेंगे अब उसी तेल में हम देज पत्ता डाल देए और जीरा जीरा थुला लाल हो जाए तब हम लावकी को डालेंगे अब में जीरा फ्राइ हो गया हम लावकी को डालेंगे अब हम इसमें यह हल्दी डालेंगे नमक और यह हरी मिच को थोड़ा चीर लिया है अब हम इसमें चीर के इसमें डाल देंगे देखिए वो खुद ही खुद पानी छोड़ा है इसमें इसलें पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब इसे अच्छी तरह से मखस कर लेंगे अब इससे धीमी आँच में उबलने के लिए धक कर रखतेंगे अब हमारा 80 परसंग पानी सूख गया है देखिए इसमें हम इस वक्त हम बरी को डाल देंगे इसे भी मिक्स अच्छी तरह से कर लेंगे फिर से धीमी आँच में उसी तरह से धक कर रखतेंगे अब हमारा लावेव घंट तयार है अब इसमें कटी हुई धनिया पत्त देदेंगे अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइट, सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए तान्योंग अफ्लिद में बाल है झां इसमेर से खानाactor लग्ट ततान है तो हमारी चानाकश पक्शू पस्पार लावदा छार हमारा वामारी पसंद एक कमेंट